नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजकुमार, स्वागत है आपका Crack SSC With Raj में। दोस्तों आज के वीडियो में हम एक बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक कवर करने जा रहे हैं, ठीक है, भारत की भौगोलिक स्थिति और विस्तार। आज से हमने indian geography यानी भारत का भूगोल की एक इम्पॉर्टेंट सीरीज़ शुरू की है, ठीक है, जिसमें हम कंप्लीट indian geography को टॉपिक वाइज कवर करेंगे। तो आज का जो लेक्चर है ये हमारा लेक्चर नंबर वन है, जिसमें हम भारत की भौगोलिक स्थिति और उसके विस्तार को पूर्ण रूप से कवर करेंगे। देखिए इस, इसको पढ़ेंगे हम, सबसे पहले जो है हम थ्योरी कवर करेंगे और उसके बाद जो है इसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, जो पिछले प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो हैं वो सारे के सारे कवर करेंगे। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक्स होंगी जिनसे आपको पढ़ना बहुत आसान होगा, साथ ही साथ मैप के द्वारा आपको पढ़ाया जाएगा जिससे कि चीज़ें बहुत आसानी से जो समझी जा सकती हैं, ठीक है। एक बार अगर आप इस वीडियो लेक्चर को अच्छे से कवर कर लेते हैं तो दो नंबर आपके हंड्रेड परसेंट पक्के हो जाएंगे, आप कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। मैं ट्वेंटी फाइव के आसपास जो है महत्वपूर्ण प्रश्न कराने वाला हूँ। वीडियो को कम्प्लीटली देखना और साथ ही साथ अगर चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। चलिए लेक्चर आगे शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले जो है भारत की स्थिति और विस्तार को हम समझेंगे। भूमध्य रेखा के समानांतर खींची गई काल्पनिक रेखा को अक्षांश रेखाएं कहा जाता है। दोस्तों देखिए भूमध्य रेखा हमारी है ये इक्वेटर लाइन, ठीक है, इसके समानांतर जितनी भी रेखाएं खींची जाती हैं इनको जो है अक्षांश रेखाएं कहा जाता है। कौन सी रेखाएं कहा जाता है? अक्षांश रेखाएं। ऐसे ही उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की ओर खींची गई काल्पनिक रेखाओं को, उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की ओर खींची गई काल्पनिक रेखाओं को देशांतर रेखाएं कहा जाता है। तो ये जितनी भी उत्तर से दक्षिण की ओर खींची गई काल्पनिक रेखाएं हैं इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें देशांतर रेखाएं कहा जाता है, ठीक है। अगर आप विश्व विश्व के मानचित्र पर भारत की स्थिति देखें तो भारत जो है यह हमारा उत्तरी गोलार्ध है। इक्वेटर से इक्वेटर से ऊपर वाला हिस्सा उत्तरी गोलार्ध है, उत्तरी गोलार्ध है। साथ ही साथ इक्वेटर लाइन से यानी भूमध्य रेखा से नीचे वाला हिस्सा दक्षिणी गोलार्ध है, दक्षिणी गोलार्ध। अगर आप विश्व के मानचित्र पर भारत की स्थिति देखें तो भारत उत्तरी गोलार्ध के पूर्वी देशांतर में स्थित है। देखिए आप, ये हमारा क्या है, उत्तरी गोलार्ध, और साथ ही साथ ये वाली जो है दिशाएं, दिशा जो है ये पूर्व है। इसलिए जो भारत है ये हमारा प्यारा भारत है, भारत की स्थिति जो है उत्तरी गोलार्ध के पूर्वी देशांतर में स्थित है। तो इस पे ऊपर प्रश्न बनता है कि विश्व के मानचित्र पर भारत की स्थिति क्या है, तो उत्तरी गोलार्ध के पूर्वी देशांतर में, ठीक है, समझ आया है। चलिए आगे चलते हैं।
उसके बाद देखिए भारत का मुख्य भाग, ये हमारा भारत है, ठीक है। तो भारत का मुख्य भाग जो है वो 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर सैंतीस डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश तक फैला हुआ है, ठीक है। ऐसे ही देखें अगर आप इसके, तो भारत जो है देशांतर दिशा में अगर देखें अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से लेकर संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर तक फैला हुआ है, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत दुनिया का सातवां सबसे बड़ा देश है। भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक है। बहुत बार ये प्रश्न पूछा जाता है कि भारत का क्षेत्रफल कितना है, तो वह है बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर। अगर भारत से पूर्व, भारत की पूर्व से पश्चिम तक की चौड़ाई देखें तो वह है उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है। ये हमारा पश्चिम भाग, पश्चिमी भाग है, ये हमारा पूर्वी भाग है। तो अगर भारत को पश्चिम से पूर्व या पूर्व से पश्चिम की ओर दिशा, इसकी चौड़ाई को नापें तो वह कितनी बैठती है, उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर। ऐसे ही अगर आप भारत की उत्तर से दक्षिण की दिशा की ओर लंबाई नापें तो वह है बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर, तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। साथ ही साथ एक और पॉइंट याद रखेंगे, भारत का क्षेत्रफल संपूर्ण विश्व के क्षेत्रफल का दो दशमलव चार दो प्रतिशत है। इसके ऊपर भी प्रश्न बन जाता है कि भारत का क्षेत्रफल विश्व के या संपूर्ण विश्व के क्षेत्रफल की तुलना में कितना है, तो वह है दो दशमलव चार दो प्रतिशत। चलिए अगली स्लाइड पे चलते हैं। भारत के दूरस्थ बिंदु, देखिए इस पे भी बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं कि भारत के दूर दूरस्थ बिंदु कौन से हैं, यानी एंड पॉइंट कौन कौन से हैं। तो भारत का उत्तर दिशा में सबसे उत्तर वाला जो पॉइंट है वो है इंदिरा कॉयल। इंदिरा कॉयल कौन सा, ये वाला, ठीक है। ये जो है भारत का सबसे उत्तर वाला पॉइंट है, उत्तरतम पॉइंट बिंदु है इंदिरा कॉयल, ठीक है। उसके बाद देखिए भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु, ध्यान रखिएगा दो चीजें हैं, एक तो प्रश्न पूछता है भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है, और दूसरा पूछता है भारत का, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है, तो वह है मुख्य भूमि का है कन्याकुमारी, और भारत का दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट। तो देखिए कन्याकुमारी कौन सा है, ये वाला, ये जो है भारत की मुख्य भूमि है, ये भारत मुख्य भारत है, ठीक है। तो मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु है कन्याकुमारी, लेकिन अगर पूछे भारत का दक्षिणतम बिंदु है तो वो है इंदिरा पॉइंट। कहाँ पर स्थित है ये, अंडमान निकोबार में, ठीक है। उसके बाद देखिए भारत का पूर्वोत्तम बिंदु, देखिए पूर्वोत्तम कौन सा, ये वाला, ठीक है। तो इसको किबियू भी कहा जाता है, कई बार जो है इसके लिए वलंगू भी आ जाता है, ठीक है। दोनों ऑप्शन ठीक है, अगर दोनों में से कोई भी आपको मिलता है तो आप वलंगू भी लगा सकते हैं, किबियू भी लगा सकते हैं। साथ ही साथ भारत का पश्चिमतम बिंदु देखें आप, पश्चिमतम कौन सा, गुजरात वाली साइड में, तो देखिए गौर माता ऑप्शन में ये भी आ जाता है, या फिर इसके अलावा अगर सरक्रीक आता है तो सरक्रीक, ठीक है। तो ये हमारे जो है कौन से बिंदु हो गए, पश्चिमतम बिंदु हो गया। I hope चारों बिंदु समझ आए होंगे। उत्तर दिशा में कौन सा है, इंदिरा कॉयल। दक्षिण दिशा में भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है, इंदिरा पॉइंट। पूर्वोत्तम बिंदु कौन सा है, वलंगू या किबियू। और पश्चिमतम बिंदु देखें तो वह है सरक्रीक या गौर माता, ठीक है, क्लियर हुआ। अगर प्रश्न आ जाए कि मुख्य भूमि का जो मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है, तो वह है कन्याकुमारी, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड पे चलते हैं। अब देखिए एक, एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि भारत में कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है, ठीक है। कर्क रेखा से गुजरने वाले राज्य कौन-कौन से हैं, तो ये मैप में अगर आप देखें, ये हम कर्क रेखा है, ठीक है, ये इस तरीके से यहाँ से गुजर रही है, ठीक है। तो इससे जुड़ने वाले जो राज्य हैं वो कौन-कौन से हैं, तो देखिए सबसे पहले जो है गुजरात आता है, उसके बाद राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, ठीक है, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक है। ये आठ राज्य हैं जिनसे होकर जो है कर्क रेखा गुजरती है, ठीक है। तो आठ राज्य मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। अब देखिए इनको याद किस तरीके से किया जाए, तो इसके लिए एक ट्रिक है, ठीक है, बहुत अच्छी ट्रिक है, इसको थोड़ा ध्यान से देखना। आपका एक मित्र है, ठीक है, उस मित्र के हाथ में गमछा है, ठीक है, गमछा समझते हैं, तौलिया टाइप होता है वो, ठीक है। तो गमछा है, आप अपने मित्र से बोल रहे हैं कि गमछा झाड़ मित्र पर, ठीक है। आपका एक और दूसरा मित्र है, वो दूसरा मित्र आपके साइड, आपके साइड में खड़ा हुआ है, आप अपने पहले मित्र से कह रहे हैं कि गमछा झाड़ मित्र पर। तो देखिए गमछा झाड़ मित्र, ये क्या है, हमारी ट्रिक है। तो ग, ग से देखिए क्या है, ग से आ जाएगा गुजरात, ग से आ जाएगा गुजरात, माँ से आ जाएगा मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश, झा से आ जाएगा छत्तीसगढ़, छा, छा से छत्तीसगढ़, ठीक है, झा से आ जाएगा झारखंड, ये पूरा जो है झाड़ मतलब झारखंड, ठीक है। म, मी, मी, मी से क्या आ जाएगा मिजोरम, त्र, त्र से क्या आ जाएगा त्रिपुरा, त्रिपुरा, प से आ जाएगा पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल, और लास्ट बचा हुआ है राजस्थान, ठीक है। तो ट्रिक से आपको ये याद हो गए। एक बार आप बस ये वीडियो ध्यान से देख लो, ध्यान से इसको पढ़ लो, कौन कौन से राज्य से कर्क रेखा होकर गुजरती है। गमसा, गमछा झाड़ मित्र पर, ग से गुजरात, म से मध्य प्रदेश, छा से छत्तीसगढ़, झाड़ से झारखंड, मी से मित्र, मित्र में देखिए मी से जो है मिजोरम, त्र, त्र से क्या त्रिपुरा, पर में देखिए प से पश्चिम बंगाल और र से राजस्थान। ठीक है, क्लियर हो गया किन किन राज्य से होकर गुजरती है कर्क रेखा, ये आपको याद हो गया होगा। एक बार और मैप में अगर आप देख लें, मैप में ध्यान से देखें, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, इन आठ राज्यों से होकर जो है कर्क रेखा गुजरती है। अब आपसे प्रश्न कैसे पूछेगा, आपको चार ऑप्शन दे देगा, प्रश्न पूछ लेगा, इन चार ऑप्शन में से बताइए कि कौन सी आ, कौन सी मतलब कर्क रेखा किस राज्य से होकर नहीं गुजरती, इस तरीके से ही पूछ लेगा, या पूछ लेगा किस राज्य से होकर गुजरती है। ठीक है, अभी हम प्रश्न करेंगे तो वहाँ पे आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए भारत के सीमावर्ती और पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं, ये थोड़ा ध्यान से देखना, इस पे भी बहुत प्रश्न बनते हैं। तो भारत के देखिए, ये हमारा प्यारा भारत है, ठीक है, आप देख रहे होंगे पूरा हमारा जो है प्यारा भारत है। अब यहाँ पे देखिए इससे इसके जो पड़ोसी देश है कौन-कौन से हैं, मैप के साथ, मैप में देखिए सबसे पहले पाकिस्तान, यहाँ पे देखिए कुछ अफगानिस्तान भी हमारा जो है भारत का हिस्सा जम्मू कश्मीर वाली साइड से टच होता है। उसके बाद ये पूरा चाइना है, ठीक है, ये जो है नेपाल हो गया, ये भूटान हो गया, ये बांग्लादेश हो गया, ये म्यांमार हो गया, ये हमारा श्रीलंका हो गया और ये मालदीव्स हो गए। ठीक है, तो ये जो राज्य हैं, ये जो कंट्रीज़ हैं, इनके साथ जो है भारत की सीमा लगती है। अब देखिए यहाँ पे ट्रिक से कैसे याद करें इसको, तो भारत की जो सीमावर्ती देश हैं जिनसे भारत अपना बॉर्डर शेयर करता है वो देश कितने हैं, सात हैं। ठीक है, कौन कौन से हैं देखिए यहाँ पे श्रीलंका और मालदीव्स की जो सीमा है ये भारत से नहीं लगती है। ठीक है, सीमा जो है यहाँ से भारत से नहीं लगती है, बाकी सात देशों की सीमा जो है भारत से लगती है। तो कौन कौन से वो देश हैं देखिए, बांग्लादेश है, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान, अफगानिस्तान। अब देखिए इसको याद कैसे करेंगे, तो देखिए सबका मैंने जो है फर्स्ट फर्स्ट लेटर बाहर निकाल दिया। ठीक है, सबका जो फर्स्ट पहला अक्षर है वो बाहर ले लिया हमने और उससे ट्रिक बना दी। ट्रिक क्या बनी, बचपन में बीए। ठीक है, एक छोटा बच्चा है उसने क्या करा, बचपन में ही बीए कर ली। तो ट्रिक क्या है हमारी, बचपन में बीए। तो ब, ब से क्या हो जाएगा बांग्लादेश, च से चाइना, प से पाकिस्तान, न से नेपाल, म से म्यांमार, ब से भूटान और ए से अफगानिस्तान। ठीक है, ये समझ आ गया, ट्रिक से याद भी हो गया होगा I hope. ठीक है, एक बार मैप में देख लो और एक बार ट्रिक पढ़ लो, उसके बाद आपको सारे के सारे देश याद हो जाएंगे। ठीक है, एक बार मैप में देख लीजिए। देखिए सबसे पहले पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और ये म्यांमार, इनकी सीमा जो है भारत से जुड़ती है। ट्रिक क्या है, बचपन में बीए। ठीक है, भारत के पड़ोसी देश कितने टोटल, नौ। नौ कैसे हैं देखिए, सात तो सीमावर्ती देश हैं, ये जिनसे भारत सीमा शेयर करता है अपनी, ठीक है, बॉर्डर शेयर करता है। और एक श्रीलंका और मालदीव जो है भारत के पड़ोसी देश हैं। ये मालदीव हो गया और ये श्रीलंका हो गया, ठीक है। अब देखिए एक इंपॉर्टेंट नोट है, नोट में क्या है, भारत सबसे लंबी, भारत की सबसे लंबी सीमा किससे लगती है? बांग्लादेश के साथ लगती है। कितनी लगती है? चार हजार छियानवे किलोमीटर। और उसके साथ साथ सबसे छोटी सीमा किसके साथ लगती है? तो वह लगती है अफगानिस्तान के साथ, कितनी? एक सौ छह किलोमीटर, ठीक है। क्लियर हो गया, आगे चलते हैं। अब देखिए भारत के घाट या तट, तो पश्चिमी घाट की जो लंबाई है, देखिए ये जो है भारत है, ठीक है, इसमें ये हमारा है पश्चिमी घाट और ये हमारा है पूर्वी घाट, ठीक है। तो सबसे पहले हम कवर कर रहे हैं पश्चिमी घाट। तो पश्चिमी घाट की लंबाई जो है, देखिए गुजरात से लेके केरल तक ये सोलह सौ किलोमीटर में फैला हुआ है। और यहाँ पे जो पर्वत, पर्वत श्रृंखला जो है, इनको जो है क्या कहा जाता है? सह्याद्री पर्वत कहा जाता है, ठीक है। तो प्रश्न आएगा सह्याद्री पर्वत भारत के किस घाट, किस घाट पर है, ठीक है। तो कौन सा घाट है वो? पश्चिमी घाट है, ठीक है। पश्चिमी घाट को तीन भागों में बांटा गया है। तीन भाग कौन कौन से हैं? तो सबसे पहले कोंकण तट, दूसरा है गोवा तट और तीसरा है मालाबार तट, ठीक है। गुजरात से लेके गोवा तक कौन सा तट फैला हुआ है? कोंकण। गोवा से कर्नाटक कौन सा फैला हुआ है? केनरा तट। और कर्नाटक से केरल तक कौन सा तट फैला हुआ है? मालाबार तट, ठीक है। तो ये देखिए गुजरात से लेके गोवा, यहाँ पे गोवा है, गोवा तक कौन सा है? ये कोंकण तट है। गोवा से यहाँ तक का जो तट है इसको बोलते हैं केनरा तट, ठीक है। और यहाँ से कर्नाटक से लेके केरल के लास्ट तक जो फैला हुआ है इसको बोलते हैं मालाबार तट, ठीक है। पश्चिमी घाट क्लियर हुआ। उसके बाद आते हैं पूर्वी घाट पे। पूर्वी घाट में देखिए केरल से पश्चिम बंगाल तक यह एक हज़ार पचास किलोमीटर में फैला हुआ है, ठीक है। और ये वाली जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं इनको क्या कहा जाता है? इनको कहा जाता है महेंद्रगिरी पर्वत, ठीक है। इसको भी जो है तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन से भाग हैं? देखिए केरल से लेके आंध्र प्रदेश तक कोरोमंडल कहा जाता है, ये हमारा आंध्र प्रदेश है, ठीक है। इसको क्या कहा जाता है? कोरोमंडल कहा जाता है। ऐसी आंध्र प्रदेश से लेके पश्चिम बंगाल तक डेल्टा क्षेत्र, ठीक है, आंध्र प्रदेश से पश्चिम बंगाल तक डेल्टा क्षेत्र, और पश्चिम बंगाल से ऊपर वाले को पर्वतीय क्षेत्र कहा जाता है, ठीक है। ये वाले एरिया को कौन सा कहा जाता है? पर्वतीय क्षेत्र कहा जाता है। एक इंपॉर्टेंट नोट है, इस पर बहुत प्रश्न बनता है, बहुत बार प्रश्न बनता है कि पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट किस पॉइंट पे जाके मिलते हैं या कहाँ जाके मिलते हैं, तो वो है कार्डमम की पहाड़ियाँ। कार्डमम की पहाड़ियाँ कौन कौन सी हैं गाइस? तो ये है कार्डमम की पहाड़ियाँ। देखिए यहाँ पे इस पॉइंट पे जो है पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलता है, ठीक है, कार्डमम की पहाड़ियाँ।
चलिए आगे चलते हैं। तो देखिए भारत की स्थलीय व तटीय सीमाओं को कवर करते हैं इसमें। तो भारत की स्थलीय सीमा, ठीक है, स्थलीय सीमा कितनी है? 15,200 किलोमीटर है। स्थलीय सीमा कितनी है? स्थलीय बोले तो ये वाली, यहाँ से गुजरात से लेके ये वाली जो सीमा है ये कौन सी है? स्थलीय सीमा है, जहाँ पे समुद्र तट नहीं है, ठीक है। ये जो सीमा है ये कौन सी है? स्थलीय सीमा है, ठीक है। ये पूरी यहाँ से यहाँ तक की ये हमारी स्थलीय सीमा है। तो इसकी लंबाई कितनी है? 15,200 किलोमीटर इसकी लंबाई है। उसके बाद देखिए भारत की मुख्य भूमि की जलीय सीमा की लंबाई कितनी है? तो वह है 6100 किलोमीटर। इसका मतलब क्या है? अब देखिए भारत मुख्य रूप से तो यही है, पूरा भारत जो है हमारा, ठीक है, ये वाला पूरा भारत हमारा ये है। तो इसकी जो मुख्य भूमि की जलीय सीमा है, अब जलीय सीमा कौन सी है? गुजरात से लेके पूरा पूर्वी तट, ये पश्चिमी तट और साथ ही साथ पूरा पूर्वी तट, ये वाली जो रेखा है या ये वाली जो सीमा है इसकी लंबाई कितनी है? तो वो है 6100 किलोमीटर। लेकिन अगर पूछ ले संपूर्ण भारत की जलीय सीमा कितनी है, इसमें क्या आ जाएगा? अंडमान निकोबार भी ऐड हो जाएगा, ठीक है, इधर से लक्षद्वीप लक्षद्वीप भी ऐड हो जाएगा नीचे से, और यहाँ से दमन द्वीप। तो ये जितनी भी इन सबको मिला के जो है टोटल जो जलीय सीमा है भारत की कितनी है? 7517 किलोमीटर है। क्लियर हुआ? ठीक है, कुल जलीय सीमा कितनी है? 7517, लेकिन अगर मुख्य भूमि की पूछे तो कितनी है? 6100 किलोमीटर, ठीक है। अगला देखिए पॉइंट, भारत की सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बांग्लादेश के साथ लगती है। तो सबसे ज़्यादा जो भारत अपनी सीमा शेयर किसके साथ करता है? तो ये बांग्लादेश के साथ, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ भी है कितना है? चार हज़ार संतानवे किलोमीटर, ठीक है। देखिए चार हज़ार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर, ठीक है। तो इस तरीके से आप, आप सतानवे भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद देखिए भारत की सबसे बड़ी जलीय सीमा कौन सी है? तो वो है गुजरात की। गुजरात सबसे ज़्यादा जो है अपनी जलीय सीमा शेयर करता है, ठीक है। तो भारत की सबसे ज़्यादा जलीय सीमा किसकी है? गुजरात की। इस पर बहुत प्रश्न बनता है, अभी आगे हम देखेंगे। अब देखिए एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है, भारत के 9 राज्य व 4 केंद्र शासित शासित प्रदेशों की समुद्री सीमा है, ठीक है, या समुद्री तट से लगी हुई है, ठीक है। अब इसमें 9 राज्य कौन कौन से हैं देखिए, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, ठीक है। ये तो देखिए यहाँ पे ये गुजरात हो गया, यहाँ पे महाराष्ट्र हो जाएगा पूरा, यहाँ पे गोवा आएगा छोटा सा, फिर यहाँ पे कर्नाटक आएगा, फिर यहाँ पे ये पूरा केरल आ जाएगा, फिर ये तमिलनाडु आ जाएगा, यहाँ पे आंध्र प्रदेश, ठीक है, फिर उसके बाद उड़ीसा आएगा और फिर पश्चिम बंगाल यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। ऐसी 4 केंद्र शासित प्रदेश जिनकी सीमा समुद्र तट से लगती है, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, पुडुचेरी, दमन एंड दीव, ठीक है। क्लियर हुआ?
अब देखिए गाइस, हमारा जो थ्योरी पार्ट कंप्लीट हो चुका है। I hope आपने अच्छे से जो है लेक्चर अटेंड किया होगा, एक एक टॉपिक को अच्छे से समझा होगा। अब जो है आगे हम प्रश्न करते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला प्रश्न क्या है, सबसे पहला प्रश्न है भारत के कितने राज्य की समुद्री तटरेखा में आते हैं, ठीक है, या भारत में कितने राज्यों की समुद्री तटरेखा है, ठीक है। तो सबसे पहला इसका आंसर क्या हो जाएगा, नौ राज्य। अभी हमने देखा था नौ राज्य, कौन कौन से राज्य हैं, गुजरात, ठीक है, तो देखिए पहला गुजरात है, उसके बाद महाराष्ट्र, उसके बाद गोवा, उसके बाद कर्नाटक, उसके बाद केरल, उसके बाद तमिलनाडु, ठीक है, उसके बाद आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बाद उड़ीसा, और लास्ट में कौन सा था, पश्चिम बंगाल। देखिए हो गए क्या नौ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। तो ये नौ राज्य हैं जिनकी रेखा समुद्र से लगती है, सीमा जो है समुद्र से लगती है। अब देखिए प्रश्न आता है भारत की स्थिति क्या है, ठीक है। तो भारत की स्थिति है उत्तर पूर्वी गोलार्ध में, ठीक है। देखा था हमने भारत की स्थिति, यहाँ पे हमारा कहीं भारत था, तो ये क्या है, उत्तरी गोलार्ध में पूर्व, पूर्वी देशांतर में है, ठीक है। तो उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है। भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है, तो हमने देखा था कितना था, बत्तीस लाख सतासी सतासी हजार दो सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर, यही था। तो बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है। तो देखिए हमने दो पढ़ी थी, एक तो पढ़ी थी जो मुख्य भूमि, ठीक है, एक पढ़ी थी मुख्य भूमि की तटरेखा कितनी है, और साथ ही साथ दूसरी हमने पढ़ी थी जो संपूर्ण भारत की, संपूर्ण भारत की तटरेखा, यही पढ़ी थी। तो देखिए मुख्य भूमि की कितनी थी, मुख्य भूमि की इकसठ थी, इकसठ सौ थी, इकसठ सौ है किलोमीटर थी, ठीक है। और संपूर्ण भारत की कितनी है, तो पिचहत्तर सौ सत्रह किलोमीटर है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन में है कोई पिचहत्तर सौ सत्रह नहीं है, तो यहाँ पे क्या है, हमें हम कितना लगाएंगे, इकसठ सौ किलोमीटर लगाएंगे, ठीक है। भारत का पूर्व से पश्चिम में विस्तार कितना है, तो देखिए पूर्व से पश्चिम, ठीक है, तो ये हमारा पूर्व है और ये हमारा पश्चिम है, ठीक है। तो यहाँ पे कितना विस्तार है भारत का, कितना था, उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर, कितना था, उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर टू। भारत का उत्तर से दक्षिण में विस्तार कितना है, उत्तर से दक्षिण, यानी उत्तर से दक्षिण में कितना था भारत का विस्तार, बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर।
ठीक है, भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो कितना था गाइस? 2.42 प्रतिशत, यही था। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? ठीक है, तो किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो वह है गुजरात। भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ है? तो सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा हमने पढ़ा था किसके साथ है? बांग्लादेश के साथ। ठीक है, कितनी है? चार हजार संतानवे। ठीक है, और पॉइंट्स में जाएं तो कितनी थी? चार हजार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर। ठीक है, ये थी भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु। ठीक है, तो दक्षिण में हमने कौन सा पढ़ा था? सबसे दक्षिणतम बिंदु पूछा हुआ है, तो यहाँ पे दिया हुआ है इंदिरा पॉइंट। ठीक है, अगर यहाँ पे कन्याकुमारी दिया होता और दक्ष-, इंदिरा पॉइंट दिया होता तब भी हम क्या लगाते? इंदिरा पॉइंट लगाते, क्योंकि उसने ये नहीं बोला कि भारत का आ, मुख्य भूमि का सबसे अंत दक्षिणतम बिंदु कौन सा है। ठीक है, अगर मुख्य भूमि पूछे तब हम लगाएंगे क्या? कन्याकुमारी। ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? ठीक है, तो कौन सा स्थान है? सातवां स्थान है। भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु कौन सा है? पश्चिम में सबसे बिंदु कौन सा है जहां पे गुजरात है? ठीक है, तो कौन सा था? गौरी माता। कौन सा था? गौरी माता। इसी को क्या बोलते हैं? सरक्रीक भी बोल देते हैं। ठीक है, इसको भी सरक्रीक बोल देते हैं। निम्न में से किस राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरती? अब देखिए बहुत अच्छा पॉइंट है, कर्क रेखा किस किस राज्य से होकर गुजरती थी, किस किस से नहीं होकर गुजरती थी। तो हमारी ट्रिक क्या थी? हमारी ट्रिक थी गमछा झाड़ मित्र पर, मित्र पर। ठीक है, तो ग से क्या था? गुजरात, म से मध्य प्रदेश, झा से छा से छत्तीसगढ़, झा से झारखंड, मी से मिजोरम, त से त्रिपुरा, प से पश्चिम बंगाल और र से राजस्थान। तो इनमें कौन सा राज्य है? देखो राजस्थान है, इससे होकर गुजरती है, गुजरात से होकर गुजरती है, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश से होकर नहीं गुजरती। तो इसलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसने पूछा है कर्क रेखा नहीं गुजरती, तो क्या है? उत्तर प्रदेश और मिजर-, मिजोरम से होकर गुजरती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। भारत की मुख्य भूमि की दक्षिणतम सीमा है। ठीक है, तो भारत की मुख्य भूमि की दक्षिणतम सीमा बतानी है डिग्री और मिनट्स में। तो देखिए मैप में देखिए यहाँ पे कितना दिखा रहा है, आठ डिग्री चार मिनट। ठीक है, उत्तरी अक्षांश। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश। यहाँ से लेके कितना जा रहा है ये? सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश तक। ठीक है, तो ये दक्षिणतम पूछ रहा है तो इसलिए हमने क्या दक्षिणतम बताया। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। बांग्लादेश से किस राज्य की सीमा नहीं लगती? ठीक है, तो बांग्लादेश से किस राज्य की सीमा नहीं लगती? यहाँ मैप में देखिए, ये है बांग्लादेश, ठीक है, ये बांग्लादेश है, ये ये बांग्लादेश है। तो यहाँ पे ऑप्शंस में देखिए मेघालय, मेघालय से बिल्कुल लगती है। देखिए असम से, यहाँ पे असम से भी लगती है। त्रिपुरा, त्रिपुरा तो बिल्कुल पूरा के पूरा बांग्लादेश में ही है। मेघ मणिपुर, तो देखिए मणिपुर जो है यहाँ पे बाहर है, ठीक है। मणिपुर अगर हम मैप में देखें तो मणिपुर एकदम अलग है, ठीक है, तो ये आ जाएगा। उसके बाद देखिए भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितने देशों से के साथ लगती है? तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितने देशों के साथ लगती है? अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है सात देशों के साथ, ठीक है। नौ नौ नहीं करने, ठीक है। जो, जो दो देश हैं श्रीलंका और मालदीव, वो क्या हैं? वो सिर्फ पड़ोसी देश हैं, ठीक है, उनकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा भारत से लग, नहीं लगती है। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न, भारत के कुल कितने पड़ोसी देश हैं? भारत के कुल कितने पड़ोसी देश हैं? तो नौ, ठीक है, सात जो है जिनका बॉर्डर शेयर होता है, दो श्रीलंका और मालदीव। भारत की कुल स्थलीय सीमा कितनी है? तो स्थलीय सीमा कितनी थी गाइस? पंद्रह हजार दो सौ। निम्न में से कौन सा तट पश्चिमी घाट पर स्थित है? ठीक है, तो इनमें से बताना पश्चिमी घाट पर कौन सा तट स्थित है? तो कोंकण तट, कोरोमंडल, डेल्टा क्षेत्र, पर्वतीय क्षेत्र। पश्चिमी घाट कौन सा वाला? गुजरात से ये वाला एरिया, ठीक है, ये पश्चिमी घाट है और ये पूर्वी घाट है, तो कौन सा आ जाएगा? कोंकण तट। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कहता है पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट दोनों कहाँ मिलते हैं? तो पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट कहाँ मिलते हैं? कार्डेमम की पहाड़ियों पर, ठीक है, कार्डेमम की पहाड़ियों पर। भारत के कितने राज्यों की सीमा समुद्री तट से लगती है? तो कितने राज्यों की सीमा लगती है? नौ राज्यों की। मैंने बताया था कौन कौन से? गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, ठीक है। उसके बाद देखिए भारत की कुल जलीय सीमा की लंबाई कितनी है? तो कुल जलीय सीमा की लंबाई, ठीक है, कितनी थी? पचहत्तर सौ सत्रह किलोमीटर। और मुख्य भूमि की कितनी थी? इकसठ सौ किलोमीटर, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे जिनसे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी इसमें पूछे गए हैं बहुत सारे, ठीक है। तो I hope आपको ये टॉपिक जो है पूरी तरीके से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों लाइक ज़रूर कर देना, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करना, और चैनल से नहीं जुड़े तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं पूरे की पूरी जीके आपको इसी तरीके से पढ़ाने वाला हूँ। पहले थ्योरी कंप्लीट करेंगे, फिर उससे रिलेटेड क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। इससे बेस्ट तरीका पढ़ने का कुछ नहीं होता कि पहले पढ़ाई कर ली, उसके बाद तुरंत उसका टेस्ट लगा लिया, ठीक है, आप कभी नहीं भूल सकते, ठीक है। और साथ ही साथ इसकी पीडीएफ जो है आपको Telegram Channel पर मिल जाएगी, Crack SSC With Raj। मुझे यहाँ पे जाके इस चैनल को फॉलो कर लीजिए, ठीक है, टेलीग्राम पे। और कोई प्रश्न है आपका, ठीक है, और कोई अपडेट्स वगैरह जो न्यू अपडेट्स होती हैं मैं अपने इंस्टाग्राम पे पहले अपडेट करा देता हूँ, तो राजकुमार डैश एडू हब इसको जाके फॉलो कर लीजिए, ठीक है। So this is all in this video, thank you, जय हिंद।